Hello dear students, welcome to the next lecture. इस lecture में हम पढ़ेंगे unit 5 which is merry go round. I climbed up on the merry go round and it went round and round. Round का मतलब होता है गोल गोल घूमना. तो merry go round जो है वो एक जूला है जिसे हम फेर में देखते हैं और वो गोल गोल घूमती है. तो यह कहती है I climbed up on the merry go round. मैं merry go round में चड़ी and it went round and round और वो गोल गोल घूमने लगी. I climbed up on a big brown horse. तो big का मतलब होता है बड़ा और यह है brown और horse का मतलब है घोड़ा. I climbed up on a big brown horse and it went up and down. मैं एक बड़े brown कलर के घोड़े के उपर चड़ी और वो up and down, up and down इस तरह से चलने लगी. मतलब मैं इस घोड़े के उपर चड़ी और वो उपर नीचे फिर उपर नीचे इस तरह से चलने लगी. Around and round and up and down तो यह मेरी go round, round and round और up and down इस तरह से चल रही थी. Around and round and up and down. I sat high up. तो students high का मतलब होता है उचा. तो मैं बहुत ही उचे होर्स पर बैठी थी. I sat high up on a big brown horse. तो मैं इस big brown horse पर बैठी थी, जो बहुत उची थी. जमीन से बहुत उपर थी. और वो up and down, up and down and round and round घूम रही थी. and road around on the merry-go-round and road around. तो I sat high up on a big brown horse and road around on the merry-go-round and road around. मैं इस घोडे के उपर बैठी, जो बहुत ही उची थी. और फिर मैंने राइड किया इस merry-go-round को up and down and round and round. on the merry-go-round, I rode around on the merry-go-round, around and round and round. फिर मैं इस merry-go-round के उपर गोल-गोल घूमने लगी. new words यहाँ पर है around. around का मतलब है चारो और. next है down, d-o-w-n, down, down का मतलब है नीचे. in, in का मतलब है में, जैसे यह teddy bear इस box में है. तो हम कहते हैं, this teddy bear is in the box, यह teddy bear इस box में है. on, on का मतलब होता है पर, जैसे यह लड़का इस table पर बैठा है. तो हम कहते हैं, this boy is sitting on the table. out, out का मतलब है बाहर, जैसे go out and play, मतलब तुम लोग बाहर जाकर खेलो. round, round का मतलब होता है गोल, जैसे यह मेरी go around, round and round, घूम रही थी, मतलब गोल गोल घूम रही थी. up, up का मतलब होता है उपर. up, up का मतलब है उपर, जैसे this horse was going up and down, up and down, यह horse उपर नीचे, फिर उपर, फिर नीचे इस तरह जा रही थी. I ride on a horse, मैं horse पर सवारी करता हूँ. I ride on a horse, ride का मतलब होता है सवारी करना, on का मतलब होता है पर, horse का मतलब होता है घोड़ा, I ride on a horse, मैं घोड़े पर सवारी करता हूँ. How did the merry-go-round go, merry-go-round कैसे जा रही थी, तो merry-go-round went round and round, merry-go-round, round और round, गोल-गोल जा रही थी. तो यहां हम लिखेंगे, it went round and round, next है, how did the big brown horse go, जो big brown horse है, वो कैसे जा रही थी, तो the big brown horse went up and down, वो उपर और नीचे, उपर और नीचे, इस तरह जा रही है, तो the big brown horse went up and down, तो यहां हम लिखेंगे, it went up and down, Have you seen a merry-go-round, क्या आपने कभी merry-go-round देखा है, students, अगर आपने देखा है, तो यहां लिखो yes, अगर आपने नहीं देखा, तो यहां लिखो no, where have you seen it, अगर आपने merry-go-round देखा है, तो आपने कहां देखा है, तो generally हम merry-go-round को fair में या मेले में देखते हैं Would you like to go to a fair क्या आप मेले में जाना पसंद करोगे तो इसका अंसर है हाँ, yes Yes, we would like to go to a fair हम सबको fair मेले में जाना बहुत अच्छा लगता है Look at this picture and describe the fair Talk about the things you enjoy at a fair तो यहाँ पर students एक picture है हमें इस picture को देख करके इस fair के बारे में बताना है तो आप बताओ कि आप इस picture में क्या-क्या देख पा रहे हो चाफिर जब भी आप fair में जाते हो कभी मेले में जाते हो तो आप क्या-क्या देखते हो सबसे पहले तो हम बहुत तरह के बलून्स देखते हैं, काफी सारे वहां पर लोग आते हैं, जो बलून्स बेचते हैं, बहुत तरह के आईस क्रीम्स हमें देखने को मिलते हैं, और हमें बहुत सारे खिलोने वहां देखने को मिलते हैं, और फिर बहुत स्वादिश्ट पकवान, मिठाईयां हमें खाने को मिलती है तो इसी लिए हम सब को fair में जाना बहुत अच्छा लगता है next यहाँ पर एक merry go round की photo है go round the merry go round round का मतलब होता है goal तो इस merry go round के goal goal अप जाओ find the letters and say them aloud और फिर जो-जो letters आपको दिखे आप उनको मेरे साथ जोर से बोलो तो यहाँ पर यहां से अगर हम शुरू करें, सबसे पहले है लेटर A, तो A, फिर है B, तो B, फिर C, नेक्स्ट, D, E, F, G, H, I, J. तो स्टूडेंट्स एक बार फिर से हम साथ में बोलते हैं, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. और फिर हम यहां से शुरू करेंगे, K, L, M, N. उसके बाद हम यहां से शुरू करेंगे, O, P, Q, R, S, T, U, V. और फिर फाइनली यहां से, W, X, Y, Z. अब हम सारे लेटर्स को एक साथ बोलते हैं, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. नेक्ट स्टोरी है, सर्कल, लिसन, रीड, एंड ड्रॉ। पहले आप सुनो, उसके बाद इसे पढ़ो और फिर ड्रॉ करो। One day Mohini was sitting with her grandmother, एक दिन Mohini अपनी दादी मा के साथ बैठी हुई थी Grandmother drew a circle, ग्रैंड मदर ने एक कॉपी पर एक सर्कल ड्रॉ की Can you draw a circle Mohini? फिर दादी मा ने Mohini से पूछा, क्या तुम सर्कल बना सकती हो? Mohini ने कहा, Yes, I can. Mohini ने कहा, हाँ मैं भी सर्कल बना सकती हूँ. Soon Mohini drew a circle, उसके बाद मोहिनी ने भी दादी को देख करके कॉपी में एक सर्कल बनाई. Now I'll draw a ball. उसके बाद दादी मा ने कहा, मैं एक बॉल बनाऊंगी उसी सर्कल के सहारे. Grandmother drew three lines on the circle. दादी ने फिर क्या किया? जो सर्कल उन्होंने बनाया था, उस सर्कल में उन्होंने तीन लाइन्स बनाए. Mohini drew these three lines on the circle. उसके बाद Mohini ने भी अपने सर्कल में तीन lines बनाए. It really looked like a ball. वो सच में एक ball, एक गेंद जैसा दिख रहा था. Now let's draw a balloon. दादी मा ने फिर कहा, अब हम एक बलून बनाते हैं. Grandmother added a zig-zag line to the circle. फिर उन्होंने क्या किया, दादी मा ने एक zig-zag line सर्कल में एड किया. Oh, it really looks like a balloon. Mohini clapped with joy. Mohini ने कहा, कि वो सच में एक ballon जैसा दिखता है. Mohini drew many circles. फिर Mohini ने क्या किया, उसने बहुत सारे circles draw किये. Big and small circles. Big का मतलब होता है बड़ा, small का मतलब होता है छोटा. उसने बहुत सारे बड़े और छोटे circles बनाए, जो red, blue, green and yellow कलर के थे. तो Mohini ने बहुत सारे छोटे और बड़े circles बनाए, अलग-अलग colors को use करके, जैसे red, blue, green, yellow. She also added zig-zag lines to these. और फिर उन circles को बनाने के बाद, उसने zig-zag lines add करी, ताकि वो balloons जैसे लगे. And now there were many balloons, और फिर उसके पास बहुत सारे balloons हो गए. Can you draw something else with a circle? क्या आप एक circle की मदद से कुछ और बना सकते हो? Asked grandmother. Grandmother ने पूछा, क्या तुम circles को use करके कुछ और बना सकते हो? Yes said Mohini. Mohini ने कहा, हाँ. She drew a wheel, a moon, a sun, a rabbit and her own face. तो फिर Mohini ने कहा, कि मैं एक circle की मदद से एक wheel, एक moon, एक sun, एक rabbit और मैं अपने face को भी बना सकती हूँ. और फिर उसने उन सारी चीज़ों को बनाया. New words है, ball, ball मतलब gain, blue, blue मतलब नीला color, circle, circle मतलब एक goal, goal तरह का आकार, lines, line का मतलब है, जैसे, ये कुछ lines है, ये है, एक straight line, और कुछ curved lines भी होते हैं, जैसे, ये है, एक curved line या zigzag line, next है, moon, m-o-o-n, moon, moon का मतलब है, चांद, Let's read, I can draw a circle, मैं एक circle बना सकता हूँ, the moon is round, चांद, goal होती है, What did grandmother and mohini draw first? Question है, दादी मा और mohini ने सबसे पहले क्या बनाया था? तो चलिए देखते हैं, दादी मा और mohini ने सबसे पहले एक circle बनाया था, Grandmother drew a circle, और फिर mohini ने भी उस circle को दादी मा को देख देखके उसमें बनाया था, तो सबसे पहले उन्होंने एक circle बनाया था, They drew a circle first, What were the colors of the balloons that mohini drew? Mohini ने कुछ balloons draw किये थे, उन balloons के colors क्या-क्या थे? तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर mohini ने कुछ balloons बनाये थे, उन balloons के color थे, red, blue, green and yellow, तो यहाँ हम लिखेंगे, red, blue, green and yellow. In the circles below, draw, what grandmother drew, what mohini drew? तो इन circles में आपको draw करनी है, Grandmother ने जो बनाया था, और फिर mohini ने जो बनाया था, तो सबसे पहले, Grandmother ने एक circle बनायी थी, तो यह हमारे लिए बना हुआ है, उसके बाद Grandmother ने कुछ lines बनाये थे, ताकि वो circle, ball जैसा दिखे, तो उन्होंने कुछ इस तरह से lines बनाये थे, तीन line उन्होंने बनाये थे, तो यह एक ball एक gain जैसा अब दिखराया में, फिर mohini ने भी दादी को देख करके lines बनाये थे, और फिर दादी ने कुछ zigzag lines बनाये थे, ताकि वो एक balloon जैसा लगे, और mohini ने भी zigzag lines बनाये थे, नेक्स्ट है look at these shapes, इन shapes को देखो, तो यह है एक triangle, तो इस shape को हम कहते हैं students, triangle, यह है एक square, एक square के जितने भी side होते हैं, जैसे यह एक side है, यह एक side है, यह एक side है, यह एक side है, एक square के सारे sides बराबर होते हैं, equal होते हैं, तो यह है एक square, नेक्स्ट यह कौन सा shape है students, यह है एक rectangle, एक rectangle के सारे sides बराबर नहीं होते हैं, जैसे यह side और यह side बराबर नहीं हैं, तो यह है एक rectangle, एंगल, try making these shapes into a car, a house, a door, anything else, तो हमें अब इन shapes को यूज़ करके, या तो एक car, एक घर, एक डोर, या फिर कुछ भी हमें बनानी है, जैसे उन्होंने एक example यहां दिखाया है, कि इस square shape को यूज़ करके उन्होंने एक घर बनाया है, तो students, इसे आप as a exercise करो, सबसे पहले आप एक triangle को draw करो, इस तरह से कि वो या तो एक car, या फिर एक घर, या फिर एक दोर, या फिर कुछ भी shape जो आपके मन में हो, कोई भी design, वो वैसा दिखे, तो इस triangle को सबसे पहले हम draw करते हैं, तो जैसे ये triangle, अगर हम यहां पर इस तरह से दो lines draw करें, तो ये triangle एक tree जैसा दिखने लगता है, एक Christmas tree हमने देखा है, वो triangle shape का होता है, तो ये आप इस तरह से बना सकते हो, next जैसे ये square है, तो इस square को आप इस तरह से घर बना सकते हो, तो please आप इसे complete करो, next है rectangle, तो चलिए इस rectangle से हम लोग कुछ बनाने की कोशिश करते है, तो जैसे हम कई बार देखते हैं, इस तरह से गाड़ियों को, इस तरह से ice cream जो गाड़िया होती है, वो कुछ इस तरह से होती है, और यहाँ पर इस तरह से एक ice cream तो students, आप भी कुछ इस तरह से drawings बनाओ, draw along the dots, so what did you make, can you make sounds like a train, तो हमें इन dots के along draw करनी है, और आपको यह करके देखना है कि आपने क्या बनाया, तो जब आप इन dots को join करोगे, तो यहाँ एक train आपको दिखने को मिलेगी, can you make sounds like a train, फिर आप, चाप train की तरह sounds कर सकते हो, जैसे जो train चलती है, चुक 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 चुक, और फिर जिस तरह से वो horn करती है, तो आप कोशिश करो उस तरह से sounds करने की, draw a face on the balloon below, one has been done for you, तो यहाँ कुछ balloons है, यह balloon yellow color की है, और इन balloons में हमें face draw करना है, एक face हमारे लिए already यहाँ उन्होंने बनाया है, तो चलिए इस balloon में हम लोग एक face draw करते हैं, तो students इसे आप भी मेरे साथ करो, आपको जैसा अच्छा लगे, आप उस तरह का face यहाँ पर बनाओ, ठीक है students, तो यह हो गया एक face, let's read and write, हमें पहले इन letters को जोर से बोलना है, और फिर उन्हें यहाँ पर trace करना है, जैसे है यह है, A, फिर B, उसके बाद C, D, E, F, एक बार मेरे साथ बोलो, A, B, C, D, E, F, अब आप इन letters को trace करो, तो यहाँ पर A, फिर B, C, D, E, F, उसके बाद हमें इन letters को trace करनी है, तो एक बार मेरे साथ साथ बोलो, G, H, I, J, K, L, तो फिर से हम बोलते हैं, G, H, I, J, K, L, तो इसके बाद आप इन letters को trace करो, नेक्स्ट है, M, N, O, P, Q, R, तो हम फिर से बोलेंगे, M, N, O, P, Q, R, तो फिर फाइनली आप इन letters को भी trace करो, नेक्स्ट यहाँ पर कुछ fruits है, सबसे पहले हैं mango, M, A, N, G, O, हमने पिछले chapters में पढ़ा है mango के बारे में, mango yellow color की होती है, जब वो पक जाती है, और जब वो थोड़ी कच्ची होती है, तो वो green color की होती है, तो जो yellow color की mango होती है, जिसे हम कहते हैं ripe, जब वो पूरी तरह से पक जाती है, तो उसे खाने में बहुत अच्छा लगता है, वो बहुत sweet होती है, नेक्स्ट यहाँ पर nut, N, U, T, nut, तो nuts हम सब खाते हैं, जिसे हम मुंग फली भी कहते हैं कई बार, नेक्स्ट है orange, O, R, A, N, G, E, orange, orange, orange color की होती है, और यह खाने में भी बहुत sweet होती है, नेक्स्ट है peach, P, E, A, C, H, peach, तो यह peach जो है, वो pinkish yellow color की होती है, मतलब यह थोड़ी थोड़ी pink और थोड़ी थोड़ी yellow, दोनों के combination से इसका color बनता है, तो next आपको इन letters को trace करना है, यहाँ पर है mango, तो इसे आप trace करो, next है nut, इसे आप next trace करो, बस आपको इसके उपर लिखनी है, जैसे nut को आप कैसे लिखोगे, सबसे पहले N हम लिखेंगे, तो N को हम सबसे पहले इससे लिखते हैं, और फिर ऐसे, उसके बाद U हमें लिखना है, तो U हम ऐसे लिखते हैं, और फिर ऐसे, और finally T लिखेंगे, तो सबसे पहले ऐसे और फिर ऐसे, इसी तरह से आप बाकी letters को भी trace करो, यहाँ पर है orange, यहाँ पर है peach, look at the picture and fill in the blanks, इन pictures को देखो, और फिर इन blanks को fill करो, तो सबसे पहली picture है यहाँ पर dog की, dog की spelling होती है, दी, ओ, जी, डॉग, तो यहाँ पर blanks में हम क्या लिखेंगे students, यहाँ पर होगा O, और यहाँ हम लिखेंगे G, डी, ओ, जी, dog, next है bull, तो bull कुछ इस तरह से दिखता है, और bull की spelling होती है, बी, यू, एल, एल, बुल, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, बी, यू, एल, एल, बुल, next यहाँ पर है elephant, elephant कुछ ऐसा दिखता है, और elephant एक बहुत ही big animal होती है, बहुत ही बड़ी जानवर होती है, elephant की spelling होती है, E, L, E, P, H, A, N, T, elephant, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, E, L, E, P, H, A, N, T, elephant, elephant का मतलब होता है, हाथी, next है owl, तो यह owl, जनरली हम रात को देखते हैं, इसे हम हिंदी में कहते हैं, ullu, तो यह दिन में सोती है, और रात में फिर अपना शिकार ढोंड़ती है, तो owl की spelling होती है, O, W, L, owl, तो यहाँ हम लिखेंगे W, यहाँ हम लिखेंगे L, next है horse, horse का मतलब होता है, गोड़ा, तो horse की spelling होती है, H, O, R, S, E, horse, और बताओ students, यह horse किस कलर की है, तो यह horse है, white कलर की, तो अगर आपसे कोई पूछे, यह कौन सी कलर की है, तो यह है white कलर की, और बताओ students, यह elephant किस कलर की है, तो यहाँ पर elephant है, grey कलर की, तो इसका कलर है grey, तो यहाँ हम लिखेंगे horse, H, O, R, S, E, horse, next है cat, cat का spelling होता है, C, A, T, cat, cat, cat का मतलब है, billy, तो यहाँ हम लिखेंगे, C, A, T, cat, तो चलिए students, अब हम कुछ animal के sounds सुनते हैं, सबसे पहले है African grey parrot, next है alligator, next है ant eater, नेक्स्ट है एक एप नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स एक बैट कैसा साउंड करता है नेक्स्ट चलिए हम बी को सुनते हैं नेक्स्ट है कैमल नेक्स्ट देखते हैं बफ़लो नेक्स्ट है बटर्फ्ली नेक्स्ट है बटर्फ्ली नेक्स्ट है बवहेड वेल नेक्स्ट सुनते हैं चिकन ब्रफ्ली नेक्स्ट है इसमिदी नेक्स्ट छुलेंट तो सब्स्ट है इसमिर्फ्ली शजडी पर श्रृब नेक्स्ट है बच्ट सब्सूर्ट भबंद गाये और नेक्स्ट है डखल» next is a crow, next is a duck, next is a duck, next is a duck, next is a elephant, next is a frog, next is a giraffe, next is a hippopotamus, horse, next is a horse, next is a horse, next is a humpback whale, next is a lion, lion ko hum king of the jungle bolte hain, next is an owl, next is a leopard, next is a panda, next is a penguin, next is a pig, next is a rabbit ko, robo, next is a rhinoceros, next is a rhinoceros, next is a rattlesnake, shark, next is a rat, next is a shark, next is a shark, robo, next is a wolf, next is a tiger, नेक्स्ट इस तर्की नेक्स्ट इस याक और लास्ट में है जीब्रा तो ठीक है स्टूडेंट्स ये था यूनिट फाइव नेक्स्ट अब हम मिलेंगे यूनिट सिक्स में तब तक के लिए बहुत खुश रहो और अपना ख्याल रखो